इंजल स्पाक अप्लिकेशन एप जो काफी ज्यादा यूनिक एंड काफी सारे फीचर से भरा हुआ है एंजल स्पाक अप्लिकेशन के माद्यम से हम लॉंग बिल्डप स्टॉक को कैसे फाइंड करेंगे आज हम जानेंगे इस वीडियो में लॉंग बिल्डप स्टॉक को find out करने के लिए सबसे पहले हमें इंजल स्पाक अप्लिकेशन में लॉग इन कर लेता है आप देख पा रहे हम इंजल स्पाक अप्लिकेशन में सेक्सफिल्य लॉगिन हो गए है market today के section में आपको नीचे वीमर का option नज़र आएगा व्यूमेर में आपको क्लिक करना है व्यूमेर में क्लिक करते ही कुछ ऐसा interface आपको नज़र आएगा जहां पर आपको equity market and derivative market show होगा हमको derivative market में click करना होगा derivative trend bullish जैसे कि आप देख पारें nifty में short covering trading का trend चल रहा है हमको scroll down करना होगा यहां पर आपको build-up show हो रहा होगा उसकी जस नीचे आपको long build-ups जैसे कि आप देख पा रहे हैं लॉंग build-up में 10 stock है stock with maximum increase in investor taking long positions OIN prices are increasing for this stock they are trending bullish जैसा कि आप 5 stock यहां पर देख पा आप क्लिक करेंगे तो overall आपको complete stock show करेगा व्यूआ पर करता हूं व्यूआ पर क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा interface आपको नजर आएगा जहां पर आपको complete stock आपको शो हो रहा होगा यह वीडियो सिर्प और सिप के लिए है किसी भी stock या शेयर का recommendation इस वीडियो में नहीं है किसी भी stock पर buying position बनाने के लिए आपको इसे stock पर क्लिक करना होगा निचे, अगर अप्शन नॉट लोगा औहाएं जो पाइक दो ऑप्शन नॉट लोगा ढंगा जिस भी और पर प्रचेस करना है। उस ओडर पर लगा सकते हैं मुझे लिमिट मे लेना है तो में limit और लगाएं गा नीचे आपको tep-a-solot option का स्ट्ए-to-loss ऑडरiben दो हमारा ओडर सक्सेस्फुली प्लेस हो जाएगा तो गाइस हमने सक्सेस्फुली इंजल स्पाक एप्लिकेशन की मदद से लॉंग बिल्डव स्टॉक को फाइंड आट करके हमने ट्रेट को प्लेस कर लिया है वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें चेर करें अपने फ्र